हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का SHIVA के इस नई वीडियो में। और उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, SHIVA की तरह शैतानियों में बस व्यस्त नहीं होंगे, ऐसी उम्मीद करती हूँ। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे बर्ड टेम के बारे में, फुल इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाली हूँ इसमें, और साथ में पूरा डिस्प्ले करके बताऊंगी कि किस तरह से आप टेमिंग की शुरुआत कर सकते हैं। जो भी पैराकीट आपके पास में है आप उनको कैसे टेम कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप इन चीज़ों को जानेंगे। तो जल्दी जल्दी से को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा क्योंकि आपके लाइक से ही मुझे ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और बहुत सारे लोग अभी भी वीडियोस देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, तो प्लीज़ को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि SHIVA को मैंने केज में क्यों डाल दिया है। आपको डेमो देने के लिए मैंने SHIVA को केज में डाला और SHIVA को भी समझ नहीं आ रहा कि मेरे को केज में क्यों डाल दिया है, क्योंकि आप अपना बर्ड केज में ही लेकर आते हैं। तो मैं इसलिए आपको पूरा डिस्प्ले करके दिखाना चाहती हूँ कि एक्चुअली में हमें करना क्या है। देखिए, बर्ड को कई कई बार टेम होने में महीना दो महीना तक लग जाता है। जब शुरुआत में आपका parrot आपके घर में आएंगे तो अगर आप केज में रख रहे हैं तो वो केज कहाँ पर रखना चाहिए, सबसे पहली बात तो ये है। तो वो केज ऐसी जगह पर होना चाहिए जहाँ पर आप लोगों का आवागमन हो। ऐसे ना हो कि आप खिड़की पर रख दें जहाँ सारा दिन शोर होता है उस जगह पर रख दें, ऐसा नहीं करें। आप उन जगहों पर रखें जहाँ पर आप बार बार आते जाते हो, फैमिली का हर एक मेंबर जिस जगह पर आता जाता हो आप उसको parrot को हमेशा उस जगह पर रखेंगे। उसके बाद आपको अपने हाथ जो है ना वो केज के पास में लेके जाने हैं। इस तरह से आप केज के पास रखेंगे और उससे बहुत ही स्वीटली बात करेंगे। कभी भी बर्ड से चिल्लाकर बात नहीं करनी। अच्छा, हाथ भी एकदम से यूं जाके नहीं रखना, तो क्या है parrot डर जाते हैं। आपको बड़े प्यार से हाथ ऐसे रखना है। वो एक बार हो सकता है झटके से मारने हैं, आप हटाइए मत, वो काट नहीं पाएगा, केज के अंदर से आपको काट नहीं पाएगा। आपको बस प्यार से ऐसे रखना है और उनसे प्यार से बात करना है। जैसे ऐसे SHIVA SHIVA। अब एक्चुअली ये तो पूरी तरह टेम है तो ये तो शैतानी कर रहा है, पर बाकी जो parrot होंगे वो थोड़ा सा घबराएंगे, आपकी तरफ देखेंगे। तो SHIVA SHIVA ऐसे प्यार से सूदिंग वॉइस में आपसे बात करनी है, बर्ड से चिल्लाकर बात नहीं करनी और बहुत जल्दी कोई एक्टिविटी नहीं करनी। बहुत स्लोली अपने हाथ को लेकर जाएंगे और स्लोली अपना चेहरा, और हमेशा उस लेवल पर आप केज को रखें जैसे जिस लेवल पे मेरा ये कैमरा है, आपकी आंखें इतनी होनी चाहिए, ना तो आप बहुत ऊपर हो ना बहुत नीचे हो। आपकी आंखें, उनकी आई कांटेक्ट उनसे बनना चाहिए, ये ज़रूरी है। उसके बाद कोई भी आप जो चीज़ भी खिलाना चाहते हैं, ये ले SHIVA ले, ले <laughs> तो देख रहा है। देखिए, इस तरह इस तरह से बर्ड ना आपका जो भी आप देंगे, मैं एक्चुअली धनिया रखा था मेरे फ्रूट इसलिए नहीं, क्योंकि फ्रूट से आपके हाथ को वो टच नहीं करेगा, आपकी उंगलियों को टच नहीं करेगा। तो ऐसी कोई बहुत छोटी सी चीज़ लें जिससे कि आपकी उंगली उससे टच हो। तो ये जो मोमेंट है, ये आपको रोज़ करना है। इस तरह से करना है कि आपकी उंगली उसके पास जाए तो वो डरे नहीं, है ना? ये मोमेंट है, इस मोमेंट को आप रोज़ करें और दिन में दो तीन बार आप उसके पास जाएँ, बल्कि और ज़्यादा बार जाएँ और ये कुछ कुछ उसको खिलाने की कोशिश करें अपने हाथ से, ठीक है? ये तो हो गया फ़र्स्ट स्टेप। इसके बाद सेकंड स्टेप क्या होगा, उसके बाद आप कोशिश करेंगे कि आप, देखिए ये तो बाहर आ रहा है, दुष्ट है ये, इसलिए बाहर आ रहा है, अभी बाहर नहीं आना, अभी एक्टिंग करनी, रुको। दूसरे स्टेप में आप अपने हाथ को अंदर लेके जाएँगे, आपका बर्ड एकदम भाग कर पिंजरे के दूसरी तरफ चला जाएगा, फड़फड़ाएगा। आप अपने हाथ को बस ऐसे ही छोड़ दीजिए। ये स्टेप आपको करना है एक हफ्ते बाद। तो एक हफ्ते बाद आप अपने हाथ को अंदर लेके जाएँगे, अगेन कुछ ना कुछ खाना, उधर ही चल, उधर ही चल, अंदर चलो। तो ये कुछ ना कुछ खाना लेके जाएँगे। तो देखिए आप ऐसे रखेंगे ना तो वो कोशिश करेगा आपके पास आने की, शुरुआत में डरेगा, लेकिन हो सकता है वो खाने के लिए आए। तो आप अपने हाथ को वहीं रख दें, बिल्कुल वो बिल्कुल नहीं काटेगा, क्योंकि हफ्ते भर आप अपने हाथ से उसको पहचान करवा चुके हैं। तो दूसरा हफ्ता जब शुरू होता है तो वो आपके हाथ को थोड़ा-थोड़ा पहचानने लगेगा। तो आप अपना हाथ अंदर पिंजरे में डाल सकते हैं, वो काटेगा नहीं अगर बहुत ज़्यादा, क्योंकि तोती का थोड़ा सा मुझे टेंशन रहता है कि अनप्रडिक्टेबल रहती है। बाकी जो तोता होगा वो आपके हाथ से खाना उठा के खाएगा, ठीक है। उसके बाद ये काम जब आप एक हफ्ते कर लेंगे, उसके बाद आप करेंगे अपना हाथ देंगे उनको। ये तो पहले इसमें इसकी आदत मैंने ऐसे डाल दी कि ये पिंजरे के ऊपर जाता है, ये देखिए तो, तो मेरे ऊपर ही कूद के आ गया। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होगा, उसके आप इस तरह से हाथ देंगे। ये तो ये देखो, ये वह तो बहुत टेम्ड हो चुका है, लेकिन आपको इसी तरह से हाथ देना है या उंगली देनी है, है ना। तो ये आपको स्टेप करना है बार बार। हो सकता है एक बार में वो आपके उंगली पर आकर नहीं बैठे, आप चाहे तो उंगली भी दे सकते हैं। उंगली पर मेरा SHIVA बैठता नहीं है, हो सकता है कि ऐसे हाथ देंगे तो आपके हाथ पर आकर बैठेगा। शुरुआत में हो सकता है एक दो बार वो नहीं बैठे, लेकिन फिर जब उसकी आदत बनेगी तो। लेकिन ये जो स्टेप है ना, आप ये समझ लीजिए कंप्लीट स्टेप के रिजल्ट जो हैं वो दो महीने बाद आपको मिलना शुरू होंगे। यानी एक हफ्ता या दस दिन पहला स्टेप करें, उसके बाद आप दूसरा स्टेप कर शुरू करेंगे जहाँ पर आप अपने हाथ को पिंजरे के अंदर डालेंगे, उस स्टेप में आपको हफ्ते से दस दिन लग सकता है। फिर थर्ड स्टेप में आप जब उसको अपने हाथ पर बिठाना सिखाएँगे, ये तीसरा स्टेप है। इसमें भी महीना भर लग सकता है या इससे ज़्यादा भी लग सकता है। तो आपको निराश होने की ज़रूरत नहीं है, बस ये चीज़ें हैं, फॉलो करनी है, लगातार करनी है। आप करेंगे तो देखिए आपका parrot बिल्कुल आपसे टेम हो जाएगा और जब टेम हो जाएगा उसके बाद आप उनको सिखाना शुरू करेंगे, उनको टॉकिंग कराना शुरू करेंगे। तो जितने भी parrot लवर हैं, जो parrot लेकर आने वाले हैं, उनके लिए बता रही हूँ कि उनके जब वो parrot घर पर लेकर आएंगे तो किस तरह से उनकी शुरुआत होनी चाहिए ताकि आप उनको अपना फैमिली मेम्बर बना सकें और वो आपसे डरे नहीं। ठीक है, तो चलिए इसी इन्फॉर्मेशन के साथ वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। अगली वीडियो जल्दी से लेकर आऊँगी। मुझे और SHIVA को कर दीजिए बाय बाय।
बाय।